हेलो एवरिवन वेलकम बैक टो माई चैनल तो आज हम बनाने वाले हैं मुंबई का फेमस स्ट्रीट फूड मटन सीग पराथा इससे बनना बहुत ही असान बहुत जार टेस्टी बनके रेडी होता है आप देख सकते कितरा टेस्टी दिख रहा है और इस रेसिपी बहुत ही सिं कम से कम तीन से चार घंटा हो गया इसे रखे हुए ताकि पानी जो एक्स्रा निकल जाए इसके बाद हमें से मिक्सिंगे जाए में भूमा रेना है ताकि थोड़ा और बारिक हो जाए या लड़ी मशीन के पीसा हुआ है लेकिन हमें और फाइन चाहिए उसके जितने बार मे ढें हम हमा के करके यूए तो बारिक कर लियेंगे साथ के यूए करेंने से सउन से यह फायदा होगuhan में जमशा करिंगे तो टूटेगा नहीं और दूसरा जेकी जभा ख़री के बहुत कम टायमने पारा हो जाएगा हो तो छलो स्वे convention स्सार्ट करते हैं इसके लिए सब्सक्राइब कर दिया अधर लसुन का पेस्ट साथ ही हम इसमें एड़ कर देंगे बारी का टीवी हर विर्चे आप जितना भी खाते हैं जितने आपको पसंद दीखा उस रफ से एड़ करें उसके बाद मैंने इसमें एड़ कर दिया है वन टीस्पून भर के कुटी भी अक् सब्सक्राइब कर देंगे साथ ही मैं एड़ कर देंगे बारी कटा पुदीना और बारी कटा वहारा धनिया प्यास को पानी निचोड़ करना वना मिक्षर हो गीला हो जाएगा इसके बाद इसमें मैंने एड़ के एक चमश मैदा इसके जगा आप कॉन्फलोर भी यूज कर स काली मिर्श पाओडर हाफ टेश्फिश्पूं कॉलिश पचली पाओडर हाफ्टेश्पन हिल्दी पॉडर और लाम इसके बाद मैं आप कर दिया नए वन टीश्पून भरकी गर्मासाला और एक निम्बू कर लेंगे दिगा जाएगा इसके पानी बिल्कुल भी समय आड़नी करना है वहला यह कबाब फ्राइब करते हो तोट जाएंगे अब इन सब कुछे मिक्स कर लेते हैं है कि हादों के हैर से चाहतों यूश में भूमा भी सकते हैं से यह देखे मैंने मिक्स कर लिया यह तरह इसे अपस में अच्छा से मिल चुके हैं अब इसे कुछ देश सेट होने के लिए फ्रिश पर लग देंगे अट-लिस हाफ एनार तब तक हम यहां प्राठी की परपरेशन स्थार्ट करते हैै प्राठ्राने की सबसे पहले मैंने हा एक कप गेहूं का आटा ले लिया ऑर एक किप मैधना लेलिया है दोनों हम यहां हम ऐदे के मंद् bets क्रंद ऑल लेंगे हम से में बार स्था इसले से महाल है बार सि ग्यसे का यहीं बनता है चाहिए दोनों को बेखे गून के रडी कर लेंगे देखे गून के रडी हो गया है अब इसे लिए लगा के पर चालों तरफ लगा के से कुछ जर सेट होने के छोड़ देंगे सेट बनाने वाली सेट होती है सब के नॉर्मल घर में अवैलेल नहीं होता है इसके लिए मैंने यहां पर जुगाड़ू तोर पर यह सेट बना रडी किया है ने कांड़ी आती है स्टीक एजली हर जगा वेलेबल होती है हमारे घर में भी वह सी है क्योंकि हम से बनाते हैं सबसे पहले हम हाथों को और यह जो हमारी स्ट्रीक से उसको भी ऑईल से ग्रीज कर लेंगे तो थोड़ा सा पोशन मिक्षर कर लेकर हमें पहले आतों से गोल कर लेना है और इसे स्ट्रीक शोटी है इस तरह कांडी की जगा पैंसल के इस्तिमाल हुए कर सकते हैं यह कोई चानी स्ट्रीक आती है इस नोडल खाने वाली वह भी आप इस्समाल कर सकते हैं देखे हाथों के हलसे से दबा दबा के पतला कर लेना है देखे कोंटूटी जादा थी कि मैंने कम कर लिया है कॉंटूटी इस की और देखे कि तब पतला से सीख रेडी हो गया हमारा अगर आपके कांडी लंबी है तो बड़ा भी आप कर सकते हैं यह हमसे हातों से ही सीख के शेप दे देंगे फी जो इस्ट्रीक है हमारी उसे हम इसके अंदर एंटर कर देंगे इस देखे हमां सेकंड शेप सीख भी रेडी हो गया है इसी तरह हम सारे बना के रेडी कर अगर देखे थाड़ विए रेडी हो चुका है अब यहां मैंने एक गैस पे फ्राइपन रख दिया है करम होने के लिए और इसमें एड़ कर दिया है वन टेबल स्पून और हमें कमी स्थिमाल करना है तो अच्छी से करम होगा देख सकते हैं दूआ निकल रहा है ताम मैंने अच्छा बन के पैफर रेडी हुआ है आप चाहे तो इस तरह ही बना सकते हैं और देखे तोड़ थोड़ा हासिलों से लिए हातों से निकालना है ताकि तूटे ना कितनी असाले से निकल के आप देख सकते हैं अच्छा इसे हम सारे निकाल लेंगे और फ्राइब करने में डाल देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे फ्राइब करना है चार से पांच मिनट में यह फ्राइब हो जाएगा एक साइड फिस से कंड साइट हम चेंज कर लेंगे कितनी इसलिय निकल जाता है देख सकते हैं चार से पांच मिन फ्राइब करना आए ह। जल्दी इस फ्राइब कर रेडायगा यह ने बहुत ही बारी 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 निकाल लेते हैं और प्लेट में बहुत इजी प्रोसेसर बनाना भी और फ्राइब करना भी इसलिए ज़रूर ट्राइब करें बहुत सिंपल तरीके से बहुत इजा टेश्टी बनाने रड़ी हो जाता है अब इसे फ्राइब पैन में और बना गए रखा है तो इस तरह हम सारे फ्राइब करें निकाल लेंगे कि आब बनाने के लिए पराथा बनाने अचे पराथा के अब हम नहयुत निकल जाता है अचे में लिए और एक घेस नोहां Stephanal गरम करना इसके पराथा हम बना रहे है चुके इसके लिए लोई है बड़ी ही रखनी है पेड़ा जो हमार आठे का पाड़ा ही रखना है पाराथा मोटा होता है पर आठेगा और देख कि अ कि अधे हम अधे कि नहीं तरीस भी लेंगे अब इसे हम डायरेक्ली हमें जो हमने गयास जिसलिक साइट पर रखा हुआ है उसमें डिरेक्ली फ्राइ कर लेना है यह देखिए कितने अच्छी से फूल चुका है कितने अच्छलां पराथा रैडी हुआ अब देख सकते हैं अब इसे पराथा कर देती हुआ है कि अज्वार न्यूंतब आफम कर्षाला हुआ है दोनुन से चाहरे सब्सक्राइब कर लेंगे और फिर इसे हम निकाल लेंगे इस तरह हम सारे बनाकर रेड़ी कर लेंगे मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूं देखिए पहले अच्छे से कच्छा पका सीख लेना है एक तरफ दोने साइट से और फेसे सम गर्म गर्म ऑल में डाल देंगे और इसे निकाल लेंगे और यहां टेस्टी सा मटन का सीख प्राट है रेड़ी हो गया है इससे आप ज़रूर ट्राइब कीजिए बहुत सिंपल रेसिपी है और बहुत जाए प्राइब कीजिए बाहर आप खाते ही है एक बार घर पर बना के देखें बहुत ही पर्फेक्ट हो बहुत कम टायम है इसलिए बंगे रेडी हो जाता है अगर आपको वी रेसिपी और वीडियो पसंद आई हो चैनल सब्स्राइब कीजिए का वीडियो को लाइक कीजिए का अपने दोस्तों और रिष्टिदारों में मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक आपसे जरूर प्राइब करें थैंक्स वाचिंग